इस सत्र में आपका स्वागत है इस सत्र में हम ध्वनी अनुनाद ट्यूब उपकरण के द्वारा ध्वनी की गती को कैसे ना पा जाता है ये देखेंगे आपके समक्ष ये ध्वनी अनुनाद ट्यूब उपकरण है उपर में इस परिक्षन के लिए सहायक उपकरण भी है इस ध्वनी अनुनाद ट्यूब उपकरण में ये जल भरा बरतन ये बरतन एडजस्टिबल होता है याने इसको हम उपर या नीचे हिला सकते हैं इसको एडजस्ट कर सकते हैं इसकी हाइट को इसकी उचाई को हम एडजस्ट कर सकते हैं इस उपकरण में ये तीन नलियां होती है और ये तीनो नलियां आपस में जुड़ी हुई है ये एक तो साधारण नली जो की जल भरे बरतन से जुड़ी है और उनसे दो अलग और नलियां जुड़ी हुई है साधारण नली से जुड़ी हुई है पारदर्शी नली और फिर उसे ये धातू की नली जुड़ी हुई है तीनों में जल का स्तर जैसा कि हम जानते हैं एक समान होगा क्योंकि तीनों आपस में जुड़ी हुई है इस साधारन नली का काम है कि जल से भरे बरतन से जल को दो अन्य नलियों में डालना दूसरी पारदर्शी नली का काम है कि जल के स्तर को दिखाना ताकि हम उसे साथ लगे इस स्केल से नाप सकें ये स्केल हमें स्पष्ट यहां नहीं दिखाई दे रहा है लेकिन बाद में दिखेगा और तीसरी नली का काम है वायू का स्थंब तयार करना जहां तक जल है जल से उपर जितनी भी जगा खाली है वहाँ पर वायू का स्थम्ब बन जाता है और उस वायू के स्थम्ब को हम उपयोग में लेंगे अपने परिक्षण में नीचे में ये साहयक उपकरण है ये जल से भरा हुआ एक बीकर विभिन आवरित्यों वाले अलग-अलग ट्यूनिंग फोर्क ये ट्यूनिंग फोर्क एक निश्चित आवरित्ती की ध्वनी उत्पन करते हैं जब इने हम इस रबर पैड पर हलके से इसको तकराते हैं तो ये परिक्षण कैसे होता है इसको आईए हम विस्तार में देखते हैं अब हम इस बरतन में जल डालते हैं जो पारदर्शी नली एवं धातू की नली में पहुँचेगा बरतन को उपर या नीचे एड़्जेस्ट करने पर जल का स्तर भी अपने आप उसके अनुरूप एड़्जेस्ट हो जाता है हमने जल के स्तर को सतरे सेंटीमिटर पे रखा है और हम पाएंगे कि इस स्तर पे हमें पहला अनुनात सुनाई देता है हम 512 हर्ड़्ज की आवरित्ती का ट्यूनिंग फाक प्रयोग में लेते हैं ये थी पहले अनुनात की ध्वनी दूसरा अनुनात 51 सेंटीमिटर के जल के स्तर पे होता है ये है हमारा अब्जर्विशन टेबल हमने 512 हर्ड़्ज की आवरित्ती वाला ट्यूनिंग फाक उप्योग में लिया हमारी पहली रीडिंग 17 सेंटीमिटर याने दस्मलव एक साथ मीटर था हमारी दूसरी रीडिंग 51 सेंटीमिटर याने दस्मलव पांच एक मीटर था और इस तरह तरंग दैर घे याने वेवलेंथ दस्मलव छे आठ मीटर हुआ और आवरित्ती गुणा तरंग दैर घे याने फ्रिक्वेंसी इंटू वेवलेंथ बराबर 348 दस्मलव एक मीटर प्रतिसेकंड निकला ये सारी रीडिंग हमने 25 डिगरी सेंटीग्रेट के तापमान पे लिए थी झाल